नमामि रामं रघुवंशनाथम। भगवान श्री कृष्ण युद्ध के मैदान में अर्जुन को गीता का उपदेश देते हैं और कहते हैं कि देखो अर्जुन, सुख या दुख, हानि या लाभ, विजय या पराजय का विचार किए बिना ही तुम युद्ध करो। अपने कर्म में नियत व्यक्ति को अंजाम के प्रति नहीं सोचना चाहिए। युद्ध करना तुम्हारा धर्म है और जीवन एक युद्ध है। जीवन एक युद्ध है माने हमें पढ़ना है, विद्यार्थी के लिए युद्ध पढ़ना है, किसान के लिए खेती में किसानी करनी है, कर्जालय में जाने वाले लोगों को कर्जालय में जाना चाहिए। भगवान इसी कर्म व्यवस्था के बारे में बतलाते हैं कि तुम्हारी जिंदगी का उद्देश्य क्या होना चाहिए। हमें कर्मों में निहित होना चाहिए और वहाँ पे जय पराजय, सुख दुख, हानि लाभ का त्याग करके निरपेक्ष भाव से हमें अपने कर्मों में अपने आप को लगाए रखना चाहिए। ये भगवान श्री कृष्ण का उपदेश है। अध्याय दो श्लोक अड़तीस। सुख दुखे समे कृत्वा लाभालाभो जया जयो ततो युद्धाय युद्धस्व नैवं पापमवास्यसि। तुम सुख या दुख, हानि या लाभ, विजय या पराजय का विचार किए बिना युद्ध युद्ध के लिए युद्ध करो। ऐसा करने पर तुम्हें कोई पाप नहीं लगेगा। सुख सुख दुखे समय, सुख और दुख में समभाव को प्राप्त करो। कृत्वा लाभा अलाभो जयाजयो, लाभ हो या हानि हो, जय हो या पराजय हो। ततो युद्धाय युद्धस्व, युद्धाय माने युद्ध के, युद्ध करने के लिए, युद्धाय युद्ध करने के लिए, युद्धस्व लड़ो। न एवं पाप मा वास्यसि, न कभी ही एवं इस तरह तुम पाप के भागी बनोगे। सुख दुखे समे कृत्वा लाभालाभो जयाजयो ततो युद्धाय युद्धस्व नैनं नैवं पाप मवास्यसि। तुम सुख या दुख, हानि या लाभ, विजय या पराजय का विचार किए बिना युद्ध के लिए युद्ध करो। ऐसा करने पर तुम्हें कोई पाप नहीं लगेगा।
भगवान गीता के फिर अध्याय दो में उनचालीसवें श्लोक में कहते हैं, एषां ते अभिता सांख्ये बुद्धिर्योगतिमां शृणु बुद्ध्याय युक्तो यवा पार्थ कर्म बंधन प्रहास्यसि। यदि मैंने वैश्लेषिक अध्ययन सांख्य द्वारा इस ज्ञान का वर्णन किया है, अब निष्काम भाव से कर्म करना बता रहा हूँ, उसे सुनो। हे पृथापुत्र, यदि तुम ऐसे ज्ञान से कर्म करोगे तो कर्मों के बंधन से अपने आप को मुक्त कर सकते हो। देखिए, फिर भगवान कृष्ण कहते हैं कि ये तुम मत सोचो, कर्म भी एक बंधन है और उसमें भी तुमको अपने आप एक अहंकार का जो बोध होता है, वही कर्म का बंधन है कि मैंने ये किया, मेरे अंदर ये पुरुषार्थ है। ये बंधन से व्यक्ति अपने आप को उस कर्म में बांधता है और उसके अंदर वो जो अहंकार पैदा होता है, भगवान कहते हैं कि नहीं, तुम निष्काम को प्राप्त करो। निष्का बुद्धायुतो यथा पार्थ कर्म बंधन प्रहाससी। उसे सुनो हे पृथापुत्र, यदि तुम यदि ऐसे ज्ञान से कर्म करोगे तो कर्मों के बंधन से अपने आप को मुक्त कर सकते हो। क्या ज्ञान है? अब निष्काम भाव से कर्म करना बता रहा हूं। अब उस काम के प्रति तुम्हारी निष्काम बुद्धि की चेष्टा होनी चाहिए। नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमस्य धर्मस्य त्रायतो महतो भवा। श्लोक चालीस अध्याय दो। इस प्रयास में न तो हानि होती है नहीं हास, अपितु इस पथ पर ही की गई अल्प प्रगति भी महान भय से रक्षा कर सकती है। यानी कौन भाव है? ये भाव है निष्काम कर्म। कर्म करते हुए भी कर्मों के अंदर जनित जो अहंकार है, जो तुम्हारी आत्मा को विचलित करता है और तुम हानि लाभ सुख दुख जय और पराजय का कारण खुद को समझ लेते हो, उससे तुम अपने आप को दूर करो। कर्म का सर्वोच्च दिव्य गुण है। कृष्ण भावनामृत में कर्म या इंद्रिय स्तुति, इंद्रिय तृप्ति की आशा न करके कृष्ण के हित में कार्य करना। ऐसे कर्म का लघु आरंभ होने पर भी कोई बाधा नहीं आती है और न कभी इस आरंभ का विनाश होता है। अतः तुम कर्म में अपने।